न्याय के हाथों होकर रहेगा न्याय का सर्वंज टीजर को इतना क्रिटिसिजम मिला क्यों लोग कह रहे हैं कि इस रामायन को देखने से पहले कोई हमें तीर मार दे जोक सपाट मतलब लोग रामानन सागर की रामायन देखना पसंद करेंगे वजाए आदिपुरुस के सब जानें के बस कुछी देर में लेकिन उससे पहले मात तरे एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू करना तो चलिए सुरू करते हैं तो पहला टीजर जब आये था आदिपुरुस का लोग की तरब से भर भर के क्रिटिसिजम मिला था सोचल मेडिया में बहुत हुथ हुई थी ना कि सिर्फ मेकर्स की बलकि पूरी मूवी थी थी Each and every part of this film बस क्रिटिसिजम के दाहरे में घूमती रही फिर मेकर्स ने पबलिक को दोबारा यकीन दिलाए कि हम मूवी में चेंज करेंगे कुछ पैसे और खर्च करके दोबारा टीजर निकला इस बार तो मानो लोगों के जले पर नमक छिड़क दिया गया लोग और भी ज़्यादा चला गया ये सारा क्रिटिसिजम इसलिए भी क्योंकि 500 कुरोड के बजटे बनने वाली फिल्म कॉमेंट करना इसी की चलते मेकर्स की तरफ से निव पोस्टर रिलीज डेट अनाउंस होती है और मेकर्स ने दिन चुना राम नवपमी का बाई साब लोग पगला गये हैं पोस्टर को देखकर क्योंकि स्री राम धरबार में जो पोस्टर बच्पन से देखते आ रहे हैं डिक्टो वही कॉपी कर डाला है 500 कुरोड के बजट में से 50 रुपए अगर डिजाइनर को दे दे थे तो वो भी मन लगा के काम करता मतलब इ अधर भी नहीं लेना चाहते हैं कहते हैं कि राम भरोसे भया अब जो होगा देखा जाएगा बस अब मेकर्स भी मात्य पर चंदन लगाकर सी राम के चर्णों पर पसर गये हैं कि भगवान अब तू ही सार है दोस्तो लोग का ये तक कहना है कि फिलिपना रिलीज करके हम पे बड़ा हैसान होगा कुछ का तो ये भी कहना है कि मूवी अगर रिलीज हो गई तो रावन को लगने वाला तीर पहले हमारे सीने पर उतर जा है कुछ तो रोज मंदिर जाके सीधा भगवान से कह रहे हैं कि राम तो अब तो कल की रूप का अबता लेओ क्योंकि कलियोग चर करके 416 करों का बिजनेस करके जाती हैं वो इसलिए कि मूवी चूतियानी का अट्रिये पब्लिक का परभास का नाम इस्तमाल करके कुछ भी बना देंगे तो पिटफॉल तो देखना पड़ेगा मेकर्स को बाकी देखते हैं और क्या थूतू करवा सकते हैं मेकर्स इस प्यो न्यू रामायन का लुक कैसा लगा आपकी क्या राया है मोवी को लेकर फटा वट कमेंड अक्सर चरू बदा हो यार बाकी आदिपुरस से रिलेटर जो भी अपडेट्स आती हैं तब हम फिर मिलेंगे बाकी सिनमा से जोड़ी सारी अपडेट्स बॉक्स अपडेट्स से जो झाल